जाहें दोस्तों इस समय हैं हम MC Ground के बाहर और आपको दिखाते हैं आज बरती का दूसरा दिन है और कितने जिलों की भरती थी किती तैसील आज लगाई गई थी हम अभी बच्चे देखिए ये पूरा बैच छोड़ गया है जो कि अंकिट वाला बैच है हम इसे भी बात करने व साइब उड़ाए गया था थोड़ा साइट पे आई यह हंड़ें बच्चों को दोड़ाए गया था आपके बैच ने लड़कों को पास किया गया त्याला पचीश-थीज़ आप कैसे रह गए वहां पर नहीं में लब आप तीस पैटिस बच्चों को पास कर रहे ते सौ में कि आपने रनिंग की तैयर यह नहीं की थी कितनी आती थी आपकी टाइमिंग पांच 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 रोड में दौड़ते थे आप इसका मतलब हाई बेम दौड़ते थे क्या नाम है आपका नवल कहां से हैं नवल हमीरपूर से रहने वाले थे अच्छा आपका हश्ट आपका सेम बैच रहा होगा कितने बचों को पकड़ा गया था अच्छा शुरू में जब आपकी इंट्री की गई थी तो क्या डाकुमेंट चेक कर रहे थे अच्छा अंदर बैच बनाए जा रहे थे वह सब बैच बराबर थे तो कोई नहीं था अच्छा में आप क्या कहना चाहेंगे जैसे आप लोग ग्राउंड पर वहां पे रोड पे रहने करते थे रोड पर आपकी 16 मेटर टाइमिंग क्या आती थी मेरी चार-पचास-चार-पचास-चार-पचाफ़पं फिर भी आप रेस नहीं मार पाए यह कैसे हो सकता है अब बीच बेच में फस्क है बच्चों की बीच कि से उए तो सो का बैस था आपको आपने देखा होग को अप लोगों को और हमारे आगा कुमटिशन लोग बनाते और किसे बरती देखी यह आपने देखी थी किस में था आपका जीड़ी में था कहां कि रहने वाले आपका पंकच पहली वरती थी आपकी आप की पहली वरती थी कभी अप्रुंस की थी इसके पहले तो रूनिंग आप तेडी नहीं पाए होंगे बिल्कुल भी आपका क्या नाम है दिनकर आप तो हमें अच्छे रेसर लग रहे हो फिर क्या दिक्कत हुई आपके साथ रस्य में हमीर पूर कहां के रहने वाले आप अच्छा आप भी हमीर पूर्ग आप भी रोड पर रनिंग क कौन से ग्राउंड पर करते थे जलोकर के रहने वाले हैं तो आप ग्राउंड पर रेनिंग करते थे कभी शोला सो मीटर पूरा फिट्स लगाया आपने क्या टाइमिंग आती थी वहां पर तो देखिए बच्छों की टाइमिंग अच्छी आ रही थी कोई बच्छा ग्राउ बच्छा रह जा रहा है और एक तो पानी डाल दिया जाता है जिससे क्या होता है कंकल उख़डा आते हैं इससे बच्छों को नंगे पैर दोलने में बहुत ज्यादा दिकत्ता सामना करना पड़ रहा है तो हम चाहेंगे जो भी बच्छे बरती देखने आने वाले हैं वो आते हो तो कम से कम आप जूते फैन के आएं जैहंद जैफारत